Hello class, how are you? कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों आज हम शुरू करने जा रहे हैं अपनी पहली क्लास businessstudies के लिए। और जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि businessstudies के सिलेबस में जो सबसे मेन कंटेंट है, आपकी जो बुक्स दो पार्ट में डिवाइड है, उसमें सबसे मेन कंटेंट आपका रिलेटेड है किससे? Management से। The word is what? Management. और ड्यूरिंग द होल कोर्स आपको मोर देन 50% सिर्फ इसी वर्ड पर ही फोकस रखना है, क्योंकि आपको पूरे सिलेबस में management से रिलेटेड बहुत सारे फैक्ट्स पढ़ने हैं। ठीक है, ओके। तो वो फैक्ट्स क्या होंगे, टाइम के साथ हम वो सारे के सारे फैक्ट्स सीखेंगे, लेकिन सबसे पहले ये जानना जरूरी है, सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि management होता क्या है। Management होता क्या है? देखो, management का मीनिंग बहुत ही सिंपल है। हालांकि एक सिंपल सी डेफिनेशन में management को कहकर खत्म कर दिया जाता है कि what manager does is management. Okay, बड़ी आसान सी डेफिनेशन है कि जो भी मैनेजर करते हैं उसको management कहा जाता है। बट द फैक्ट इज, इसमें चीज क्या निकल के आई, भाई मैनेजर करते क्या है, ठीक है, हमें वो जानना जरूरी है। फिर इतना कहकर कि जो मैनेजर करते हो management है कहना ठीक नहीं होगा। हमें पहले यह भी समझना होगा कि जो मैनेजर्स हैं उनका क्या काम होता है। Okay, so before that managers कौन होते हैं? ओके, मैनेजर्स कौन होते हैं? तो देखिए, मैनेजर के लिए हमें स्पेशल कोई क्वालिफिकेशन या स्पेशल एलिजिबिलिटी की जरूरत नहीं होती है। ठीक है, आप खुद एक मैनेजर हैं अपने आप में। सर वो कैसे? देखो, इसका रीजन बिल्कुल सिंपल है। आप अगर एक पर्टिकुलर क्लास में एंटर करते हो या आपका एक महीने बाद कोई पर्टिकुलर एग्जाम है स्कूल में, कॉलेज में वगैरह वगैरह, ठीक है, तो आप लोग क्या करते हो कि आप अपना एक पर्टिकुलर शेड्यूल तैयार कर लेते हो और उसमें क्या देखते हो कि मुझे अपने एग्जाम्स के लिए इस पर्टिकुलर टाइम टेबल से स्टडी करनी होगी। फॉर एग्जाम्पल, मैं वन वीक जो है कंप्लीटली मैथ्स को देने वाला हूं, मैं वन वीक कंप्लीटली इंग्लिश को देने वाला हूं, तीन दिन में मैं अपनी इकोनॉमिक्स फिनिश कर लूंगा, काइंड ऑफ। तो ये सब जो आप अपने टाइम का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस, तो आप क्या कर रहे हैं, आप अपनी जॉब को, आप अपने वर्क को मैनेज कर रहे हैं। And that is what management. और आप कौन हुए? मैनेजर। ओके, सबसे पहला मैनेजर जो हम अपनी लाइफ में देखते हैं, सबसे पहला मैनेजर जो हम अपनी लाइफ में देखते हैं वो है हमारी मदर। यस, उनके ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। He is, uh, she is what? She is not actually, uh, a housewife, she is house manager. Okay भाई, अगर हम देखें उनके ऊपर बहुत सारे दबाव हैं। क्या उन्हें घर में जो ग्रोसरी है उसका ध्यान रखना है, उन्हें घर में जो वेजिटेबल्स है उनका ध्यान रखना है, आपकी स्टडीज का ध्यान रखना है, जो अदर हाउस होल्ड वर्क्स हैं उस पर भी उनका फोकस रहता है। तो वो कितने अच्छे तरीके से अपने टाइम को, अपने बजट को मैनेज करती हैं कि भाई मुझे इतना बजट जो है ग्रोसरीज के लिए रखना है, पर्टिकुलर एक्सपेंडिचर रेगुलर बेसिस पर मुझे वेजिटेबल्स के लिए चाहिए, ठीक है, हाउस जो मेड है घर में वो रेगुलर आती है तो उस टाइम पर मुझे टाइम मैनेज करना है कि किस तरीके से हम घर की साफ सफाई कर सकें। तो ये जो पूरा टाइम है जो आपकी मदर अपने घर को देती हैं वो क्या है? That is what management. And your mother is not what housewife, वो क्या है? एक हाउस मैनेजर है।
इन शॉर्ट, अपनी चीजों को, अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए हम अपने टाइम को, अपने रिसोर्सेज को जैसे मैनेज करते हैं उसे कहा जाता है यस एग्जैक्टली management. ओके, तो ये तो कुछ एग्जांपल हुए भाई, आपने अपनी एजुकेशन को मैनेज करा, अपने टाइम को मैनेज करा, मम्मी ने घर के सारी एक्टिविटीज को मैनेज करा। These are the, uh, simple example जो अपनी लाइफ में देखते हैं। ओके, ठीक इसी तरीके से अगर हम एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, अगर हम बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए ऑब्वियसली जो लेबोरियस वर्क है सारा का सारा एम्प्लॉइज और लेबर करते हैं, लेकिन उन एम्प्लॉइज को, उन लेबर्स को डिसीजन कौन देगा, उनको ये कौन बताएगा कि आपको इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव के लिए काम करना है? तो ऑब्वियस है उन सभी, अ, लोगों को डिसीजन देने के लिए, ऑर्डर देने के लिए, उनको कमांड देने के लिए एक पर्टिकुलर टास्क की जरूरत होती है, और वो टास्क कौन पूरा करते हैं? मैनेजर्स पूरा करते हैं। और ऑब्वियसली जो मैनेजर्स की टीम होती है उसे क्या कहा, कहा जाता है? Management. उसे हम क्या कहते हैं? Management. So what is management is, अब हम बात कर रहे हैं एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के पास रिसोर्सेज हैं, व्हाट इकोनॉमिक्स में भी हमने पढ़ा है, चार, चार टोटल फैक्टर्स होते हैं आपके, उसमें से हम पहले तीन की बात करेंगे, लैंड, लेबर और कैपिटल। लैंड जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं बेसिकली, जो पर हमने अपना बिजनेस स्टैब्लिश करा हुआ है। लेबर, मैन पावर, एम्प्लॉइज हैं, लेबर है, उसमें सारे के सारे आ गए। और capital, capital is what? Money. Money से हम अपना रॉ मटेरियल, मशीन्स वगैरह परचेस करते हैं। ओके, लेकिन ये तीनों के तीनों भी अगर आपस में एक दूसरे से मिलेंगे तो काम नहीं हो सकता जब तक कौन सा, यस एग्जैक्टली, जो फोर्थ वाला आपका फैक्टर है दैट इज व्हाट, एंटरप्रेन्योरशिप, वो नहीं होगा तो। और दोस्तों जो एंटरप्रेन्योरशिप है वही management होती है। Management का यही काम है कि अपनी ऑर्गेनाइजेशंस के, ध्यान से सुनिएगा, management का यही टारगेट है, यही काम होता है कि अपनी ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स को, अपनी ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स को डिसाइड करना, उन्हें इंप्लीमेंट करना, लागू करना कि हमें इन ऑब्जेक्टिव्स के लिए काम करना है। और जो भी जितने भी जितने भी सारे एम्प्लॉइज हैं, जितने भी रिसोर्सेज हैं, जितने भी लेबर हैं, उन सबको कमांड करना, डायरेक्शन देना इस तरीके से कि वो management के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करें, उस पूरे प्रोसेस को कहा जाता है क्या? Management. हमें किस टारगेट को अचीव करना है, हमें किस डिपार्टमेंट में ज्यादा फोकस रखना है, एम्प्लॉइज को कितने घंटे काम करना पड़ेगा, लेबर्स को हम कितनी वेजेस देंगे, काइंड ऑफ कौन सा प्रोडक्ट बनाएंगे, ये सब चीजें जो हैं are the part of what? Management. इसे management ही कहा जाता है। ओके, तो बेसिकली अगर हम management की डेफिनेशन पर आए तो ध्यान देंगे, management की डेफिनेशन राइट डाउन साथ साथ, management is a process, is a process of getting things done. Management is a process of getting things done to achieve, to achieve the objectives of the organisation, objectives of the organisation, okay, effectively and efficiently, okay, effectively and efficiently. तो दोस्तों इस पर्टिकुलर डेफिनेशन का हम थोड़ा सा ऑपरेशन करेंगे और ऑपरेशन में हमें पता चला है कि management में, management की डेफिनेशन में तीन वर्ड इंपॉर्टेंट है। ओके, जो सबसे पहला वर्ड हम इसमें देख रहे हैं that is what, that is what process. Second is what effective and third is what efficient. Okay, आइए इन तीनों वर्ड का जो मतलब है इन डिटेल उसको जरा हम समझते हैं। अगर हम बात करें प्रोसेस की, इफेक्टिव की और एफिशिएंट की, इनका मतलब क्या है, ध्यान देंगे। Management एक प्रोसेस है, ठीक है, एक ये नहीं कि हमने चुटकी बजाई और डिसीजन हो जाते हैं, नहीं, हमें एक पर्टिकुलर पूरे लंबे प्रोसेस से गुजरना होता है, ठीक है, और तब जाकर डिसीजन लिया जाता है कि किस तरीके से हमें अपनी ऑर्गेनाइजेशंस को मैनेज करना है। ओके, वो वो प्रोसेस किस चीज का है, उसमें प्लानिंग, उसमें ऑर्गेनाइजिंग, उसमें स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, ठीक है। रिपीट कर देता हूं मैं, P planning, O organising, S staffing, D directing, C O controlling, ठीक है, ओके। इसके अलावा आपके सिलेबस में नहीं है आर और बी, ये दो और होते हैं, that is what reporting and budgeting, ठीक है, रिपोर्टिंग एंड बजटिंग, लेकिन हमारा मेन फोकस कंट्रोलिंग पर रहेगा, ठीक है। और याद रखिएगा यही आपका सिलेबस है, ओके, जो प्रोसेस है यही आपका सिलेबस है, उसमें जो सारे के सारे आपके फंक्शंस हैं, that is planning हो गया आपका, ऑर्गेनाइजिंग हो गया, इन सब के बारे में हम इन डिटेल पढ़ेंगे। तो management एक चुटकी बजाने वाला काम नहीं है, ये एक कंप्लीट प्रोसेस है, ये कंप्लीट प्रोसेस है जिसमें हम डिसीजन लेते हैं, जिसमें हम डिसीजन लेते हैं कि हमें क्या प्लान करना है, हमें किस तरीके से काम को ऑर्गेनाइज करना है, स्टाफ कौन लोग काम करेंगे, उन्हें डायरेक्शन कैसे दी जाएगी, तो वो सब प्रोसेस हुआ, ठीक है। अब मेन आते हैं हम दो वर्ड्स पर, that is what effective and that is what efficient. Effective का मतलब है यहां पर right task, okay, that is what right task, और एफिशिएंट का मतलब है मिनिमाइजेशन ऑफ कॉस्ट, और दोनों वर्ड्स का एक साथ होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, यहां पर अगर हम बात करें इफेक्टिव का मतलब क्या है, राइट टास्क, जो हमें सही काम है, जो राइट डायरेक्शन हमें दी गई थी, जो ऑब्जेक्टिव हमें दिया गया था, हमें उसी के अकॉर्डिंग काम करना है, उसी डायरेक्शन में काम करना है, डायरेक्शन से भटकना नहीं है। और कोशिश रहेगी कि उसमें हम अपनी कॉस्ट को मिनिमाइज करें। कॉस्ट का मतलब सिर्फ मनी से नहीं होता, बहुत सारे अदर फैक्टर्स भी होते हैं। ओके, चलो चलो उसको एक एग्जांपल के साथ समझते हैं।
ध्यान दीजिए, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, काइंड आपके घर में गेस्ट आने वाले हैं, ठीक है, और मम्मा ने बोला कि भाई जाओ मार्केट से कुछ मिठाइयां वगैरह, कुछ अदर ग्रोसरीज वगैरह जो है वो लेकर आ जाइए, ठीक है। तो अभी एक घंटे का टाइम है, एक डेढ़ घंटे का टाइम है गेस्ट आने में, और आपके पास इस बीच यही समय है जिसमें आपको सारी चीजें अरेंज करनी है जो जो मम्मा ने बोला है, ओके। तो आपके घर से जो मार्केट है ऑब्वियसली वो सपोज वो दो तीन किलोमीटर दूर है, ठीक है। अब यहां पर आपके सामने कई सारे ऑप्शंस हैं जिससे आप अपने टास्क को पूरा कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं, आपने घर पर कैब बुलाई, ओके, आप कैब में बैठकर गए, आप मार्केट तक पहुंचे, तो ऑब्वियस सी बात है अब इस सिचुएशन में दो तीन किलोमीटर के डिस्टेंस को कवर करने के लिए बाइक कैब वाले को पांच या दस मिनट का टाइम लगा। आपने फटाफट से वहां पे एक शॉप से सारी चीजें परचेज कर ली, टेन मिनट्स हार्डली, और वापस से आप कैब में बैठकर आ गए, ओके। अब ऑब्वियसली आपने सारा का सारा काम within half an hour complete कर लिया और आपने अपना टास्क पूरा किया, ठीक है, ओके। दूसरा ऑप्शन आपने सोचा कि यार एक काम करता हूं, कैब से जो खर्चा है वो बहुत ज्यादा आएगा, एक काम करते हैं हम पैदल चले जाते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली इस सिचुएशन में दो तीन किलोमीटर तक जाने में आपको बीस पच्चीस मिनट से ज्यादा का समय लगा, आपने सामान खरीदा और फिर आप वापस गए। तो इसमें ऑब्वियसली आपको कैब के पैसे तो नहीं देने पड़े, वहां पे आपने मनी को सेव करा, लेकिन आपका टाइम जो है थोड़ा ज्यादा लगा, वन आवर के आसपास आपका टाइम लग सकता है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन आपने सोचा, तीसरा ऑप्शन आपने सोचा कि यार एक काम करते हैं, ना कैब ना पैदल, मैं अपने फ्रेंड से साइकिल मांग के ले जाता हूं, या फिर मेरे पास साइकिल है मैं उसी से चला जाता हूं, ठीक है। इस सिचुएशन में आपने अपने डिस्टेंस को हार्डली पंद्रह मिनट में, दस से पंद्रह मिनट में कवर कर लिया by साइकिल। आपने वहां से सामान खरीदा, वापस से आप अपनी साइकिल से घर आ गए, तो आपने फोर्टी मिनट्स के राउंड टाइम लिया और अपने टास्क को कंप्लीट करा, ओके। तो यहां पर इस पर्टिकुलर नीड को पूरा करने, जो ऑर्डर आपको दिया गया है घर में अपनी चीजों को पूरा करने के लिए, आपने उसके तीन ऑप्शन जो है वो देखे, ठीक है। पहला था by कैब, नेक्स्ट था by walk, and the last is what, by cycle, ठीक है। तो अब इस सिचुएशन में, अब इस सिचुएशन में बताइए हमारी कंक्लूजन क्या है, कौन सा मेथड सबसे ज्यादा इफेक्टिव है? अगर हम कैब, तीनों में, तीनों में ये तो ठीक है, अगर हम बात करें हमने काम को राइट टास्क में हम उसको लेकर गए हैं, ठीक है, लेकिन अगर हम कैब की बात करें, कैब की बात करें तो उस सिचुएशन में जो हमारा एक्सपेंडिचर है, जो कॉस्ट है, वो काफी ज्यादा आई, ठीक है, जो मनी है हमारी जेब से काफी ज्यादा पे हुआ, ठीक है। उसके अलावा जब हम सेकंड ऑप्शन पर आए, by वॉक वाली बात अगर हम करें, तो उस सिचुएशन में हमने क्या देखा, हमने क्या पाया कि यार कैब तो हमने, कैब का जो एक्सपेंडिचर था वो तो हमने बचा लिया, लेकिन इसमें जो टाइम इन्वॉल्वमेंट है वो बहुत ज्यादा हो गई। तो उस सिचुएशन में भी हमारा काम इफेक्टिव और इफिशिएंट नहीं था, ठीक है। कैब में कॉस्ट ज्यादा थी, दूसरे वाली सिचुएशन में हमें टाइम ज्यादा लगा।
थर्ड वाले की अगर हम बात करें बाय साइकिल, ऑब्वियसली इस सिचुएशन में आपको कैब का मनी जो था वो नहीं देना पड़ा, वो मनी आपने सेव करा, और साथ ही क्योंकि आप by वॉक नहीं बाय साइकिल गए थे, उस सिचुएशन में आपने अपने काम को अकॉर्डिंगली एक लिमिटेड टाइम में फिनिश कर लिया। तो आप कह सकते हैं कि जो साइकिल वाला ऑप्शन था that is what effective and efficient, ठीक है, और ऑब्वियसली साइकिलिंग करना इज गुड फॉर हेल्थ। अब यहां पर अगर हम देखें, इस सिचुएशन में अगर हम देखें, प्रोसेस ठीक है, that is a complete process. अब जहां पर जो थर्ड ऑप्शन था, साइकिल वाला ऑप्शन था, उसमें आपने अपने टास्क को पूरा करा, कैसे? Effectively and efficiently. Okay, effectively and efficiently. तो यही दोस्तों टारगेट होता है management का कि हमें, हमें अपनी ऑर्गेनाइजेशन के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको कंप्लीट करना है, लेकिन ऐसा ना हो कि उन्हें पूरा करने में टाइम बहुत ज्यादा लग जाए, ठीक है, और या फिर ऐसा भी ना हो कि उन्हें कंप्लीट करने में बहुत सारे जो फंड्स हैं, जो कॉस्ट है कंपनी की, वो बहुत ज्यादा आए। हमारा टारगेट क्या होना चाहिए? काम भी हो, इफेक्टिवली हो, इफिशिएंटली हो, ना तो उसमें एक्सपेंडिचर ज्यादा हो और ऐसा भी ना हो कि हम अपने टारगेट से भटक जाएं। Okay, so that is all about the definition of management. तीन वर्ड आपको याद रखने हैं, that is what process, effective and efficient, ठीक है। तो इन तीन वर्ड्स के हिसाब से management की डेफिनेशन पूरी हो जाती है। Management is a process of getting things done to achieve the objectives of the organization effectively and efficiently. Okay friends, done. आइए नेक्स्ट हेडिंग पर मूव करते हैं और नेक्स्ट हेडिंग है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ management. हम आखिरकार management क्यों करते हैं, क्या रीजन है इसके पीछे, क्यों हमें management की जरूरत पड़ी दोस्तों। ओके, तो next heading is what? Objective, objective of management, objectives of management. Okay, अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं दोस्तों। हम ऑब्जेक्टिव्स ऑफ management को डिवाइड करने वाले हैं तीन पार्ट्स में। ओके, और ये बहुत इजी है, इसके शॉर्टकट मैं आपको बताऊंगा। That is what objectives of management. हमने इनको बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड करा और ये क्या है। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव इज ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, ठीक है, पहला आपका क्या आ गया, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। दूसरा है सोशल ऑब्जेक्टिव, ठीक है, जो बेसिकली डील करता है किसके साथ, आपकी सोसाइटी के साथ। And the last is what, personal objective, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, सोशल ऑब्जेक्टिव और क्या पर्सनल ऑब्जेक्टिव, ठीक है। इनकी, इनके शॉर्टकट जानने से पहले जरा मैं आपको इनके बारे में बता दूं। ऑर्गेनाइजेशन जो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्वियसली जो कंपनी के मेन मोटिव है कि हम किस चीज के लिए काम कर रहे हैं, हमें अपने किन किन टारगेट्स को पूरा करना है। सोशल, सोसाइटी को लेकर। ऑर्गेनाइजेशन अपने आप में ही काम नहीं कर सकती, उन्हें सोसाइटी के साथ भी एडजस्ट करना पड़ता है, सोसाइटी को भी खुश रखना पड़ता है। वो क्या है वो भी हम समझेंगे। And the next is what, personal. Personal में आ गए एम्प्लॉइज। ओके, जो ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं एम्प्लॉइज, उनको लेकर ये ऑब्जेक्टिव रहते हैं। ऑर्गेनाइजेशन अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए एम्प्लॉइज के ऑब्जेक्टिव्स को नजरअंदाज नहीं कर सकती, उनका भी ध्यान रखना उतना ही ज्यादा जरूरी है। Okay, now the shortcut for all these three is GPS, okay, MEA, okay, and the last is what, fish. Okay, I guess आपको ये इजीली समझ आया होगा। ऑब्वियसली समझना, समझ तो भी कुछ नहीं आया, बस शॉर्टकट आसानी से हमें याद हो जाएगा। दैट इज व्हाट जीपीएस हम नॉर्मली सुनते हैं अपनी लाइफ में, व्हाट इज जीपीएस, ठीक है। एमईए याद रख लो, otherwise the full form is, काफी को पता होना चाहिए, ministry of external affair, and fish is obviously fish, ठीक है। अब ऑब्वियसली सर इसका मतलब क्या है, आपने शॉर्टकट तो लिख दिया, यस एग्जैक्टली। देखो अब इनसे हम अपने जो ऑब्जेक्टिव्स हमको कैसे याद रखेंगे, दैट इज वेरी इजी। जीपीएस को रिवर्स कर दीजिए, एस पी जी, ओके। अब अगर मैं बात करूं इनका मतलब क्या है, they are quite easy, they are quite easy. S means obviously survival, okay, survival. Next P is what, profit, and G is what, growth. दोस्तों ये तीन ऑब्जेक्टिव हैं जो मेन रहते हैं एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के management को लेकर। ये क्या है आइए समझते हैं। देखो सबसे पहले जब भी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन शुरू होती है, जब भी कोई टारगेट शुरू किया जाता है, तो उस जो भी ऑब्जेक्टिव हम डिसाइड करेंगे उस सिचुएशन में सबसे पहले कंपनी का टारगेट होता है कि हम क्या कर, कर सके, सर्वाइव कर सके। क्या कर सके, सर्वाइव कर सके। अपने बेसिकली जो भी आपने कॉस्ट लगाई है एटलीस्ट वो तो कवर हो। जब भी हम कोई भी बिजनेस शुरू करते हैं इमीडिएटली ये टारगेट नहीं होता कि यार एकदम से बहुत सारा पैसा कमाने लग जाएं, हमारे प्रोडक्ट जो है बहुत सारे हो जाएं और जगह जगह पर वो बिके। नहीं, सबसे पहले जो प्राइम, स्टेप बाय स्टेप, सबसे पहले जो प्राइम ऑब्जेक्टिव होता है वो ये कि एटलीस्ट जो हम अपनी कॉस्ट लगा रहे हैं, जो हमारी जेब से पैसा जा रहा है, कि वो कवर हो जाए, ठीक है। तो the main motive of the management is, the very first objective is survival, कि ऑर्गेनाइजेशन को सर्वाइव करना है। इसमें आप लिख सकते हैं earn enough, earn enough to cover cost, to cover cost, ठीक है, कि इतना तो हम कमाई लें कि एटलीस्ट हम अपनी कॉस्ट को कवर कर लें। Okay, the next is what, profit. भाई सीधी सी बात है, अगर आपने सर्वाइवल को पूरा कर लिया है तो अब अगला ऑब्जेक्टिव क्या आता है कि भाई हम प्रॉफिट कमाना शुरू करें। तो एटलीस्ट इससे क्या पता चलता है, प्रॉफिट से क्या पता चलता है, यस, सर्वाइवल से तो बस ये है कि कॉस्ट कवर हो रही है, जो प्रॉफिट है वो एक तरह से ऑर्गेनाइजेशन को मोटिवेट करता है आगे काम करने के लिए। प्रॉफिट अगर एक पर्टिकुलर कंपनी को हो रहा है तो इसका मतलब यह है, that is what, successful running of the organisation, of the organisation. एक ऑर्गेनाइजेशन को सक्सेसफुल चलाने के लिए, सक्सेसफुली चलाने के लिए पता चलता रहे कि हाँ हम ठीक तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, उसके लिए प्रॉफिट बहुत ज्यादा जरूरी है। Okay, and the last point is what, growth. Growth is growth is what भाई, it is about, it is about, अगर हम बात करें, sorry, it is about diversification, या फिर आप कह सकते हैं product development, product development, area growth and diversification. Okay, product development, area growth and diversification. Okay, इसका मतलब क्या हुआ, देखो अब यहां पर आपने प्रॉफिट कमाना शुरू करा, उसके बाद जरूरी होती है ग्रोथ की, ठीक है, कि आप अब अपनी कंपनी को ग्रो करिए। वो कैसे, जो प्रोडक्ट है आपका, जो आपका प्रोडक्ट है उसे आपने इंप्रूव करा, जो आप बेच रहे हैं मार्केट में, उसमें अच्छी क्वालिटी आपने स्टार्ट कर दी है, उसकी पैकिंग अट्रैक्टिव कर दी है, उसमें अदर क्वालिटीज जो है वो आपने ऐड करी है, व्हाटएवर, तो वो आपका क्या हुआ, वो क्या हुआ आपका, अ, product development. Next is what, area growth. पहले आप लिमिटेड एरिया में काम कर रहे थे, लिमिटेड सेक्शन में आपका प्रोडक्ट पहुंचता था, अब एक काम करते हैं इसको थोड़ा और फैलाते हैं और एडवांस करते हैं, तो वो कंडीशन क्या आएगी आपका, अ, एरिया ग्रोथ, इसको और एरिया में लेकर जाते हैं। और डाइवर्सिफिकेशन का मतलब होता है दोस्तों कि अपने नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स को बढ़ाना। मतलब सपोज मदर डेयरी है तो उनका मेन प्रोफेशन किससे स्टार्ट हुआ था, मिल्क से, वो डायरेक्टली मिल्क को सेल करते थे। लेकिन अब अगर हम बात करें तो उसमें उनकी वेराइटीज ऑफ प्रोडक्ट आ गई है, आइसक्रीम है, आपका बटर है, दही है, तो ये सब क्या है, that is what diversification. So these are the three major objectives of management. The first one is what? Survival. Next is what? Profit. Next is what? Growth. Okay. GPS इसका शॉर्टकट हुआ। डन फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट निकल के आता है वो क्या है आपका, सोशल। सोशल में अगर हम बात करें, that is what is the shortcut, M E A. Sir इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है? होप uh, आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, ठीक है, कंप्लीट किया, मैं इसको हटा देता हूं due to the problem of some space. Okay, दोबारा से रिपीट कर दूं चाहे तो, survival, profit and growth, at least cost cover हो, सक्सेसफुल रनिंग के लिए ऑर्गेनाइजेशन के लिए प्रॉफिट ज्यादा जरूरी है, और इन फ्यूचर अपना एरिया बढ़ाइए, और ऑब्वियसली इसमें प्रोडक्ट और आपका डाइवर्सिफिकेशन जरूरी है। ओके, इसको हटा देते हैं। Next is what, next is what, M E A. Okay sir ये क्या है, देखिए दोस्तों, M E A, M is related with, M is related with method, E is related with employment and A is amenities. A is what? Amenities. Method, employment and amenities. Sir बताइए, बहुत इजी है, बहुत इजी है दोस्तों। आपने, आपने एक रेस्टोरेंट खोला सोसाइटी में, एक पर्टिकुलर कॉलोनी में, और सीधी सी बात है, आपने उस किचन में जो आपने एग्जॉस्ट फैन लगवाया वो इस तरीके से लगवाया कि वो सारा का सारा धुआँ जो है वो सामने वाले घर की तरफ मारता है। क्या ऐसे आप सरवाइव कर पाएँगे? ऑब्वियसली नहीं। आपने एक क्लब खोल दिया सोसाइटी में और उसमें रात के ग्यारह ग्यारह बारह बारह बजे तक गाने बजते रहते हैं, उसकी वजह से आसपास के लोगों को प्रॉब्लम होती है। क्या आप सरवाइव कर पाएँगे? ऑब्वियसली नहीं। यही है क्या मेथड। जो भी मेथड आपने, जो भी मेथड आपने अपनी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए, अ, लगाए हुए हैं, लागू किए हुए हैं, क्या वो सोसाइटी को हार्म तो नहीं कर रहे हैं? इस चीज का भी ध्यान रखना जरूरी है। इन शॉर्ट, इन शॉर्ट जो भी मेथड आप यूज कर रहे हैं दैट इज एनवायरमेंट फ्रेंडली होने चाहिए, वो एनवायरमेंट फ्रेंडली होने चाहिए, उससे सोसाइटी पर, एनवायरमेंट पर कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ना चाहिए। इस चीज का भी ध्यान हमें रखना चाहिए। ठीक है, ये आपका सोशल ऑब्जेक्टिव का पहला पॉइंट हुआ। नेक्स्ट इज व्हाट? एम्प्लॉयमेंट। ये सी, ये सिंपल है, that is what? Employment opportunities to the people of society, to the people of society. ठीक है, प्रॉफिट कमाने के अलावा, सिर्फ प्रॉफिट कमाने के अलावा एक ऑर्गेनाइजेशन की और बहुत सारी जिम्मेदारियाँ होती हैं। उन जिम्मेदारियों में से एक है क्या? एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, कि आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में अपनी सोसाइटी के लोगों को काम दे रहे हो, उन्हें अपनी लिविंग अर्न करने का मौका दे रहे हो। ये एक मेन ऑब्जेक्टिव होता है और काफी सिंपल भी है कि जो ऑर्गेनाइजेशन है वो जॉब्स क्रिएट करे और उस, उससे जो सोसाइटी के लोग हैं उन्हें बेनिफिट मिले। And the last is what? Amenities. इसमें क्या है दोस्तों? इसमें स्कूल्स बनवाइए, इसमें मेडिकल फैसिलिटीज, हॉस्पिटल्स बनवाइए, ठीक है, इसमें आप road, parking etcetera. In short, जिससे जिन चीजों का फायदा, जिन चीजों का बेनिफिट किसको मिले? सोसाइटी को मिले। एक्सपेंडिचर आपका है ऑब्वियसली, लेकिन जो बेनिफिट है आप किसको दे रहे हो? अपनी सोसाइटी को दे रहे हो। और अगर कंप्लीट सोसाइटी को नहीं भी दे पा रहे हो, काइंड ऑफ जैसे आपने सुना होगा कि एक भाई, अ, ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने एम्प्लॉइज के जो बच्चे हैं उनके एजुकेशन का खर्चा उठाती है, ठीक है, या उनके लिए स्पेशल स्कूल्स बनाए हुए हैं, ठीक है, कि भाई special school in the sense कि पर्टिकुलरली कि वहाँ पे एम्प्लॉइज के बच्चों को बेनिफिट मिलता है, ठीक है। ठीक उसी तरीके से भाई मेडिकल फैसिलिटीज का ध्यान रखना कि अगर कोई मेडिकल प्रॉब्लम एम्प्लॉइज को होती है उसका खर्चा कंपनी उठाएगी। तो इस तरीके से जो फैसिलिटीज दी जाए उन्हें हम कहेंगे क्या? Amenities, and that is a part of what? Social objective. Okay friends, तो तीन पॉइंट्स आपके आए, M E A, methods, employment and amenities, ठीक है। और लास्ट हम आने वाले हैं किसकी तरफ? आपका, आपका पर्सनल की तरफ। मिटा दो उसको, done. Methods, employment and amenities, hope आप लोगों ने इसको नोट किया होगा। ओके, नेक्स्ट, Next is what, fish. Fish में कौन कौन आ गया हमारे पास? एफ आई, ये एक साथ है दोस्तों, ठीक है, एफ आई एक साथ है, एस एंड एच। ओके, अगर हम बात करें फाइनेंशियल की, अगर हम बात करें किसकी, एफ आई की, that is what financial need, oh sorry, that is what financial need. S is what social need, H is what higher need, ठीक है। और एक एक वर्ड में आपको कंप्लीट ऑब्जेक्टिव जो है वो आसानी से समझ आ जाएगा। अगर हम बात करें फाइनेंशियल नीड की, इसमें ऑब्वियसली फाइनेंशियल नीड का मतलब क्या हो सकता है? मनी। तो मनी, उनको जो हम मनी पे कर रहे हैं तो दैट इज व्हाट फेयर, वो फेयर होना चाहिए, वो सही होना चाहिए। Fair wage and salary, employees को उनके काम के अकॉर्डिंग एक प्रॉपर वेज रेट प्रोवाइड कराना चाहिए, प्रॉपर सैलरी दी जानी चाहिए। ऐसा ना हो कि हम उनसे काम बहुत ज्यादा ले रहे हैं लेकिन उनको पे करने को तैयार नहीं है, एक हैंडसम सैलरी, एक गुड अमाउंट ऑफ वेज उनको पे करने को तैयार नहीं है। हाँ, ऑब्वियसली ऐसा भी नहीं होता कि सैलरी बहुत ज्यादा मिल रही है काम कुछ नहीं होता, ऐसा तो नहीं हो सकता, बहुत कम चांसेस होते हैं और ऐसे चांसेस होने भी नहीं चाहिए। लेकिन हाँ, जितना काम मिल रहा है, काम लिया जा रहा है, एटलीस्ट उसके हिसाब से एक अच्छी वेज जो है, अच्छी सैलरी जो है वो देनी चाहिए। उसके बाद क्या है आपका सोशल नीड। सोशल नीड में बेसिकली जो बर्ताव लोगों के साथ हो रहा है, that is what atmosphere, that is what atmosphere in working conditions, atmosphere in working condition, ठीक है। इन शॉर्ट, एम्प्लॉइज को काम करने के लिए, एम्प्लॉइज को काम करने के लिए एक बेटर एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराना बहुत जरूरी है। अगर एम्प्लॉइज को एक प्रॉपर, भाई सीधी सी बात है, एम्प्लॉय जो लेबर हैं वो प्रॉपरली लगातार काम कर रहे हैं, ठीक है, गर्मी बहुत ज्यादा हो रही है लेकिन उनके लिए एसी कूलर नहीं लगवाए हुए, तो ऑब्वियसली सीधी सी कंडीशन क्या निकल के आएगी कि जो उनकी इफिशियंसी है वो बहुत जल्दी डाउन हो जाएगी, तो उनका काम से काम से इरिटेट हो जाएंगे। तो बेटर क्या है कि उनको एक प्रॉपर एटमॉस्फेयर तैयार करके दिया जाए, उसका ध्यान रखा जाए कि एम्प्लॉयज को काम करने में दिक्कत ना हो। And the next is what higher needs. और हायर नीड्स मतलब भाई ठीक है, वेज ठीक ठाक मिल रही है, ये वाला पॉइंट आ गया, हमारे मालिक ने हमारे लिए एटमॉस्फेयर भी बहुत अच्छा रखा हुआ है, काम करने में मजा आता है। लेकिन नेक्स्ट इज व्हाट, इसके बाद क्या डिजायर आ जाती है? Yes exactly, next is what promotion, promotion, ठीक है। एम्प्लॉइज को प्रमोशन की अपॉर्चुनिटीज भी मिलना जरूरी है। ऐसा ना हो कि एम्प्लॉय को फील हो कि मैं बहुत ज्यादा मेहनत कर रहा हूं लेकिन जो मेरा स्टेटस है कंपनी में, जो मेरा लेवल है कंपनी में, वो एक पर्टिकुलर लेवल पर ही टिका हुआ है, उससे आगे नहीं बढ़ रहा है, ना ही मुझे अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं और ना ही मेरा प्रमोशन किया जा रहा है। तो इस चीज का भी ध्यान रखना जरूरी है कि एम्प्लॉइज को प्रमोशन के लिए, अप्रेजल्स के लिए अपॉर्चुनिटीज मिलनी बहुत ज्यादा जरूरी है।
ओके फ्रेंड्स, तो यहां पर हमने ऑब्जेक्टिव्स ऑफ management फिनिश करे और बहुत इजी है, जैसे कि हमने देखा। सबसे पहला क्या था, चलिए इसको एक बार फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव में हमने देखा दैट इज व्हाट जीपीएस, इसको हमने रिवर्स कर दिया था। एस क्या था, सर्वाइवल, ठीक है। एक एक वर्ड हमें याद रखना है, सेंटेंस फॉर्मेशन बड़ी इजीली हो जाएगी, ठीक है। एस इज व्हाट सर्वाइवल, कि जो कॉस्ट हमने लगाई है, जो कॉस्ट हमने लगाई है एटलीस्ट वो कवर हो। पी इज व्हाट प्रॉफिट, भाई सक्सेसफुल रनिंग के लिए कम ऑर्गेनाइजेशन की जो प्रॉफिट है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। G is what growth, growth किसमें, आपके प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट डेवलपमेंट, अपने एरिया में हम कहां कहां प्रोडक्ट को बेच रहे हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें लास्ट वाला, हाँ डाइवर्सिफिकेशन, लास्ट वाले हमने क्या देखा, डाइवर्सिफिकेशन के भाई हम वेरियस टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट्स जो हैं वो लेकर आए। उसके बाद हम आए थे सोसाइटी के साथ, सोसाइटी के साथ हमारी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, उनको लेकर हमारे क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो M E A, M is what method, जो मेथड हमने लगाया वो एनवायरमेंट फ्रेंडली हो, उसका एनवायरमेंट पर, लोगों पर, सोसाइटी पर कोई नेगेटिव इंपैक्ट ना पड़े। Is what employment opportunities, organisation के अंदर अपने जो लोग हैं अपने सोसाइटी के लिए उनके लिविंग के सोर्सेज भी हम प्रोवाइड करें, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करें। And last is what amenities, school, medical facilities, hospitals, parking areas, ये सब आपके सोशल नीड्स के अंदर आते हैं। And the last is what कि हमें अपने एम्प्लॉइज का ध्यान रखना है, personal objective, and that is what fish, F I, financial needs, fair wages and salaries. Okay, next is what S, social needs, मतलब एटमॉस्फेयर जो है ऑर्गेनाइजेशन में वो बेहतर होना चाहिए। And the last is what H, higher needs, promotion के चांसेस उनको देना, उनकी नीड्स को पूरा करना, ये सब इसके अंदर आ गया। क्लियर फ्रेंड्स, तो यहां पर हमने फिनिश करे क्या, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ management. ओके, आइए अगली हेडिंग की ओर बढ़ते हैं, इसको हटा देते हैं और अगली हेडिंग है that is what nature, nature of management, nature of management. तो दोस्तों नेचर ऑफ management की अगर हम बात करें, नेचर ऑफ management की अगर हम बात करें तो इसमें अच्छा एक चीज और याद रखिएगा, नेचर बोले, फीचर बोले, कैरेक्टरिस्टिक बोले, तीनों का मतलब एक है। अब यहां पर नेचर ऑफ management याद करने का तरीका क्या है, बहुत इजी है दोस्तों, बहुत ही ज्यादा इजी है। देखो एक सेंटेंस हम लिखेंगे, उस सेंटेंस में nature of management completely cover हो जाएगा, कंप्लीटली कवर हो जाएगा। That is what, that is what Gautam Gambhir जानते ही होंगे सर, ये यहां पे management में कैसे आ गया, देखो अभी पता चलेगा। गौतम गंभीर ने cold drink P, P I, okay, P I. Gautam Gambhir ने कोल्ड ड्रिंक पी। सर ये क्या पढ़ाने लग गए आप? अरे देखो ना, Gautam Gambhir that is G and G, okay, ने cold drink C and D, okay, P, P and I separately, okay, P and I separately. So we have G, G Gautam Gambhir ने cold drink C D P, P और आई के आपका लास्ट पॉइंट आ गया। That is the shortcut of remembering nature of management, nature of management. इससे आप आसानी से अपने सारे के सारे जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, सॉरी नेचर हैं, उसको आप इजीली याद रख लेंगे। सर कैसे? ध्यान दें, G, the very first G is what? सबसे सिंपल, गोल ओरिएंटेड। ये क्या है? गोल ओरिएंटेड है। जो बेसिकली आपकी management है उसका टारगेट हमेशा अपने गोल्स की तरफ रहता है कि किस तरीके से हम ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करेंगे। Next is what? G, group activity. Group activity, चलिए मैं इसको पहले लिख देता हूं, उसके बाद फिर हम सारा का सारा एक साथ याद रखेंगे। Next is what? C, continuous, continuous process या कंटिन्यूअस प्रोसेस लिख लेते हैं, process is better. Okay, next is what? D, D से आपका आता है, डी से क्या था भाई? Dynamic, yes, dynamic process. P is what? Pervasive, pervasive function या pervasive process. And the I is what? Intangible, intangible force. Okay, तो दोस्तों यहां पे हमने शॉर्टकट क्रिएट करा हमारे एक बहुत अच्छे प्लेयर गौतम गंभीर जी की हेल्प से। कोल्ड ड्रिंक वो अक्सर पीते रहते हैं, तो उसी के बिहाफ पे हमने आसानी से जो शॉर्टकट है वो तैयार कर लिए। That is what? G, goal oriented, G G ने cold drink P, C, sorry G goal oriented, G group activity, C continuous process, D dynamic process, P pervasive process, pervasive function भी कह सकते हैं, I is what? Intangible force. Okay, तो ये हमने यहां पर देखा। आइए अब समझते हैं इसके अंदर क्या है। सबसे पहला पॉइंट अगर हम बात करें, that is what? Goal oriented. Obviously अगर हमने कुछ पर्टिकुलर टीम को चुना है कि भाई आपको इस ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करना है, तो डेफिनेटली वो आपकी management जो है, जो लोग हैं, मैनेजर्स हैं, वो टारगेट सेट करते हैं कि हमें इस पर्टिकुलर पीरियड के अंदर अपने इन गोल्स को, अपने टारगेट्स को, अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना है। ठीक है, तो management का काम क्या है कि उन्हें अपनी ऑर्गेनाइजेशंस के टारगेट जो है फिक्स करने होते हैं और उसके हिसाब से अपनी एक्टिविटीज को, आ, क्या कहते हैं, इंप्लीमेंट करना पड़ता है, लागू करना पड़ता है। तो the very first objective is what? Goal oriented. उसके बाद आते हैं किस पर? जी पॉइंट, ग्रुप एक्टिविटी।
क्या अकेला बंदा सारा काम कर लेगा? कि हाँ, क्या हम कह सकते हैं कि अकेला है और उसी को पूरी कंपनी को मैनेज करना है, क्या ऐसा पॉसिबल है? डेफिनेटली नहीं। ये एक आदमी के बस का काम नहीं है। हर आदमी, एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं। परचेज का अलग होगा, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट अलग होगा, फाइनेंस डिपार्टमेंट अलग होगा, मार्केटिंग अलग होगा, सेल्स अलग होगा, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। तो ऑब्वियस है ये सारा काम एक तो नहीं संभाल सकता ना। तो हमें हर एक पर्सन की जरूरत पड़ती है जो अपनी अपनी फील्ड में स्पेशलाइज हो। तो ऑब्वियसली एक अकेले आदमी के बस का बात नहीं है, यहां पर हमें एक कंप्लीट ग्रुप की जरूरत पड़ती है जो management को management को लागू करते हैं, management को इंप्लीमेंट करते हैं। ओके, यहां तक क्लियर हुआ। Next is what, continuous process. Decision लिया, टारगेट डिसाइड करा, पूरा हो गया, अब टाटा बाय बाय। ऐसा क्या? डेफिनेटली नहीं। जो management है एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, एक के बाद एक, एक के बाद एक जो टारगेट्स हैं, जो बेंचमार्क हैं, वो सेट करे जाते हैं, उन्हें अचीव करा जाता है, उसके बाद अगले बेंचमार्क आते हैं। जो टारगेट हमने सेट करे हैं उनको पूरा करने में कुछ दिक्कत रह गई, कुछ कमियां रह गई, कुछ खामियां रह गई, ठीक है, उनको सही करने के लिए हमें जरूरत पड़ती है management की। तो हम ये नहीं कह सकते कि एक बार आपने management ने डिसीजन लिया और उसके बाद काम खत्म हो गया, नहीं। इन फ्यूचर हमें ऑब्वियसली इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है और कंटिन्यूअस प्रोसेस में जरूरत पड़ती है। Okay, the next is what, D, dynamic. Okay, एक वर्ड होता है डायनामिक, एक वर्ड होता है स्टैटिक, ठीक है, दोनों ऑब्वियसली एक दूसरे से अपोजिट है। स्टैटिक का मतलब फिक्स, जैसा है वैसे रहेगा। डायनामिक का मतलब चेंज, डायनामिक का मतलब चेंज, डायनामिक प्रोसेस। भाई सीधी सी बात है, महेंद्र सिंह धोनी हमारे कैप्टन, मतलब अब नहीं अब तो विराट कोहली रह गए, तो भाई जैसे एक पर्टिकुलर कैप्टन जो है उतरता है फील्ड में, उसके दिमाग में स्ट्रेटजी होती है कि यार आज हमने पहले बॉलिंग ली है और ये जो दोनों ओपनिंग बैट्समैन हैं इनको आउट करने की बहुत जल्दी कोशिश रहेगी हमें कि पांच ओवर के अंदर इन दोनों को आउट कर दें। लेकिन और हाँ, पांच ओवर के हिसाब से वो डिसाइड लेकर करके चले कि हम फास्ट बॉलिंग का जो अटैक है वो रखेंगे। तो हमारे कप्तान साहब ने, हमारे कैप्टन जी ने जो फास्ट बॉलिंग था उसको इंप्लीमेंट कर दिया स्टार्टिंग के ओवर्स में। लेकिन पता चला पांच ओवर हो गए, वो पचास रन बना चुके हैं और दोनों के दोनों अभी भी क्रीज पर हैं। अब ऑब्वियसली इस सिचुएशन में जब हम, जब कैप्टन फील्ड पर उतरे तो उनके माइंड में अलग स्ट्रेटजी थी, लेकिन जब वो सही नहीं हुई तो ऑब्वियसली वो क्या करेंगे, अब वो दूसरे बॉलर को लेकर आएंगे। भाई फास्ट बॉलर नहीं चल रहे हैं, ठीक है, तो स्पिन वालों को लेकर आओ, शायद वो आउट कर दें। इसका मतलब क्या कि स्ट्रेटजी में चेंज हुआ, स्ट्रेटजी में चेंज हुआ। हाँ, स्पिन वाले भी ना कर पाए तो कुछ और सॉल्यूशन देखेंगे फिर। अब ठीक इसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में होता है, management में होता है। management ने अपना टारगेट फिक्स करा कि इस साल हम दस हजार यूनिट्स जरूर बेचेंगे, लेकिन पता चला छह महीने बीत गए हैं, ठीक है, और अभी तक सिर्फ दो हजार यूनिट ही हम बेच पाए हैं। तो इस सिचुएशन में management फिर अपने ऑब्जेक्टिव्स को थोड़ा सा चेंज करती है कि यार पता लगाएं कि क्या रीजन है, जो पॉलिसी हम फॉलो कर रहे हैं क्या वो ठीक नहीं है, क्या एडवर्टाइजिंग की जरूरत है। तो कहने का मतलब एनवायरमेंट के हिसाब से कि भाई मार्केट में क्या हो रहा है, एटमॉस्फेयर में क्या हो रहा है, ऑर्गेनाइजेशन में क्या हो रहा है, उसके अकॉर्डिंगली पॉलिसीज को, स्ट्रेटजीज को चेंज करते रहना is what dynamic, is what dynamic. ठीक है, नेक्स्ट आते हैं परवेसिव फंक्शन। कहीं भी चले जाइए, कहीं भी चले जाइए, एक छोटी से छोटी ऑर्गेनाइजेशन, एक बड़ी से बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, एक सिंपल सा क्रिकेट मैच या बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी, हर जगह management की जरूरत होती है। आप ये नहीं कह सकते, इवन हमारा घर, छोटा सा घर भी हमारा, वहां पर भी management की हमें जरूरत पड़ती है कि हमें अपने एक्सपेंडिचर्स को, अपनी इनकम्स को, अपनी सेविंग्स को किस तरीके से एडजस्ट करना है। ठीक है, तो परवेसिव का मतलब ऑल लेवल, हर जगह हमें इनकी जरूरत पड़ती है। And the last is what intangible force like goodwill. Okay, goodwill एक मेन एसेट होती है हर पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन की, हर कंपनी की, लेकिन that is what intangible asset, वो हमें कहीं देखने को नहीं मिलेगी, वो एक कंपनी की खुद की एक एडवांटेज है। ओके, ठीक उसी तरीके से जो इंटेंजिबल फोर्स की अगर हम बात करें, management भी एक इंटेंजिबल फोर्स होता है। ये पॉलिसीज हैं, ये आपकी स्ट्रेटजीज हैं जो ऑर्गेनाइजेशन को चलाती हैं, उनका असर कंपनी के अकाउंट्स में यानी कि प्रॉफिट्स में नजर आता है, लेकिन हमें management देखने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों यहां पर ये आपके छह मेन नेचर के, नेचर ऑफ management या फीचर्स ऑफ management या कैरेक्टरिस्टिक्स, ये हमने याद करें। G G C D P, goal oriented, group activities, continuous process, dynamic process और परवेसिव प्रोसेस, परवेसिव फंक्शन भी कह सकते हैं, इंटेंजिबल फोर्स, ये हमने फंक्शन यहां पे देखे। आइए इनके बारे में थोड़ा थोड़ा हम लिख लेते हैं। उसके मैं सबसे पहले मैं लिख देता हूं, आप नोट कर लेंगे साथ साथ, ठीक है। हाँ देखो, एक्सप्लेनेशन के लिए मैं आपको बता दूं, सबसे बड़ी मिथ जो हमारे businessstudies को लेकर है वो ये कि यार याद कैसे होगी, ये हमें समझ नहीं आ रहा। तो देखो, रट्टा मारने की जरूरत नहीं है कि भाई हम बैठे और याद करने लग गए और इसमें यार ये लाइन याद नहीं हो रही, डिट्टो वगैरह वगैरह, हमें यही याद रखना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जैसे मैंने बताया, आपने शॉर्टकट याद किया, ठीक है, आपने मेन मेन हेडिंग याद करी और हर मेन मेन हेडिंग के आपको दो दो तीन तीन वर्ड ही याद रखने हैं। उन दो दो तीन तीन वर्ड के अकॉर्डिंग आप अपनी सेंटेंस फॉर्मेशन आसानी से पूरी करेंगे, ठीक है, और आपका जो आंसर है वो कंप्लीट होगा। एग्जैक्टली डिट्टो जो बुक्स में लिखा हुआ है आपको वही कॉपी पेस्ट करना है, ऐसी कोई नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। आप अपने अकॉर्डिंग सेंटेंस फॉर्मेशन कर सकते हो। जैसे आइए इनको हम लिख लेते हैं, होप आपने नोट किया होगा। मैं इसमें आपको दो दो तीन तीन वर्ड और बताता हूं, उससे इजीली आपकी सेंटेंस जो फॉर्म हो जाएंगे। लाइक गोल ओरिएंटेड में आप लिखेंगे फिक्स टारगेट, कंबाइंड एम्प्लॉइज, ठीक है, आप इनके अकॉर्डिंग दो सेंटेंस बना लेंगे, कभी कैसे भी डिस्कस करेंगे। Next is what, group activity, need, team spirit, coordination.
Next is what? Continuous process, same meaning, never ending process. And the next is what? Simultaneously performed, simultaneously performed. Dynamic function जैसे हमने डिस्कस करा, बार बार चेंज होगा, तो इसमें आ जाएगा आपका adopt itself according to events, according to events. Okay, pervasive function जैसे हमने देखा था कि भाई हमें हर लेवल पे इसकी जरूरत पड़ती है, एवरी ऑर्गेनाइजेशन, एवरी ऑर्गेनाइजेशन। इसमें आप एग्जांपल भी दे सकते हैं कि इधर it is a cricket match और अ यूनिवर्सिटी और अ स्कूल, व्हाटएवर, हर जगह, बैंक, हर जगह हमें इसकी जरूरत पड़ती है। And last is what? Intangible function, intangible force, target achieved by plans. जैसे मैंने बताया प्लान्स, प्लानिंग हो गया, आपकी पॉलिसीज हो गई, स्ट्रेटजीज हो गई। तो दोस्तों ये हमारे जो नेचर है, जो फीचर्स हैं वो हमने कंप्लीट करें। जैसे सेंटेंस फॉर्मेशन की हम बात कर रहे हैं, कैसे, जैसे आप हेडिंग डालेंगे कि management is a goal oriented process, तो उसमें आप क्या लिखेंगे? यस ऑफ कोर्स, ये तो सेंटेंस की स्टार्टिंग की लाइन रहेगी, तो management is what a goal oriented function. अब उसके बाद क्या, as per the management targets are fixed and then the employees are combined to achieve these objectives. इस तरह से सेंटेंस आप फॉर्म कर देंगे। ग्रुप एक्टिविटी बाय टीम स्पिरिट, एक कोऑर्डिनेशन की जरूरत पड़ती है, आपस में मिलजुल कर काम करें, उसी के अकॉर्डिंगली आपने सेंटेंस बना दिया। इसमें हुआ कि it is a never ending process, simultaneously performed होता है, ठीक है। इवेंट्स के अकॉर्डिंग, चेंजेस के अकॉर्डिंग management अपनी पॉलिसीज चेंज करती है, तो उसी के अकॉर्डिंगली आपको यहां पर सारी की सारी सेंटेंस फॉर्मेशन करनी है। The main thing is that कि आप जो पूरे के पूरे पॉइंट्स हैं उनको किस तरीके से याद रखते हैं। अंदर अगर आप नॉर्मल अपनी लैंग्वेज भी लिखोगे तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बुक की जो लैंग्वेज है हमें एग्जैक्टली वही लिखनी है। ओके डन फ्रेंड्स, तो यहां पर हमने नेचर ऑफ management कंप्लीट करा। आज की क्लास में हम इतना ही रखेंगे। आज की क्लास में हमने तीन चीजें सीखी। पहला था क्या, management की डेफिनेशन, वो क्या था, और उसमें हमने सेम तीन वर्ड याद रखे। देखो रिवाइज करेंगे फटाफट से, तीन वर्ड हमने रिमेंबर करे। The first one is what, process, next is what, effective, next is what, efficiently या एफिशिएंट। तो इन तीन वर्ड के हिसाब से management की डेफिनेशन आपको बनानी है। ओके, उसके बाद हम आए ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर। ऑब्जेक्टिव्स को हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड करा। फर्स्ट, सबसे पहला आपका जो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव थे उसका शॉर्टकट क्या था, जीपीएस, सर्वाइवल, उल्ट रिवर्स कर दिया था, सर्वाइवल, प्रॉफिट एंड ग्रोथ। उसके बाद हम आए किसमें, सोसाइटी को लेकर, सोशल नीड्स, ओके, एमईए, ठीक है, shortcut ministry of external affair kind of. M is what, method, is what, employment opportunities, is what, amenities to the society, and last is what, जो हमारे एम्प्लॉइज को लेकर है, पर्सनल नीड्स है, उसमें फिश शॉर्टकट था, F I is financial need, S is what social needs and H is what higher needs. ठीक है, ये हमारे पार्ट बने। और उसके बाद हमने एक सिंपल अपने बहुत अच्छे प्लेयर गौतम गंभीर जी की हेल्प से अपने जो आपके नेचर हैं, जो फीचर्स हैं वो याद करें। जी जी ने CDP double G Gautam Gambhir, group goal oriented, group activity, continuous process, dynamic process, pervasive and the last is what intangible force. Okay, next class में हम कुछ और हेडिंग्स करेंगे, वो भी काफी इजी हैं और इसी तरीके से बड़ी आसानी से याद हो जाती हैं। उसमें से हमारा management as a science, management as a art, management as a profession. ठीक है, तो ये पॉइंट हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे दोस्तों। आज हम इतना ही रखेंगे। प्लीज आप ये टॉपिक रिवाइज करिएगा और आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you friend.